Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal की इंग्लिश वाली बुक सॉल्व कर रहे हैं, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। प्रॉफिट लॉस वाले चैप्टर में पार्ट नंबर 26 अपन शुरू करने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या है इस वीडियो में पहला सवाल। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, a person first increases the price of a commodity by 10% and then he announces a discount of 15%. The actual discount on the original price is. एक आदमी है वो सबसे पहले तो एक कमोडिटी की प्राइस को 10% इंक्रीज करके लिखता है और उसके बाद में वो क्या करता है, 15% का डिस्काउंट भी दे देता है, उसके बाद में 15% का डिस्काउंट भी दे देता है। तो ये कह रहा है the actual discount on the original price is, तो उसका एक्चुअल डिस्काउंट जो है वो ओरिजिनल प्राइस के ऊपर कितना है ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो देख लेते हैं 10% बढ़ा के लिखा है increases the price by 10%, मतलब ओल्ड प्राइस यहाँ पे, यहाँ पे न्यू प्राइस 10% बढ़ाया, 10% को फ्रैक्शन में कितना लिखते हैं 1/10, यानी 10 के ऊपर एक बढ़ाया है और कितना लिख दिया 11 लिख दिया, ओल्ड से न्यू। यहाँ तक क्लियर है। अब न्यू प्राइस के ऊपर उसने 15% का डिस्काउंट और दिया, तो यहाँ पे एक तरीके से क्या डिस्काउंटेड प्राइस है, एक तरीके से यहाँ से आगे क्या मिलेगा मुझे डिस्काउंटेड प्राइस मिलेगी। 15% को फ्रैक्शन में कितना लिखते हैं 3/20 लिखते हैं। 20 के ऊपर अगर 3 का डिस्काउंट है, इसका मतलब 20 की चीज़ कितने में गई है, देखो 17 में गई है। 20 की चीज़ कितने में गई है, 17 में गई है। इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई, इन दोनों का एलसीएम लिख लेते हैं, कितना आएगा मेरे पास यहाँ पे 220 एलसीएम आएगा। इसको अपन ने 20 से मल्टीप्लाई किया तो इस लाइन में जो भी है 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ गया 200। इसको अपन ने 11 से मल्टीप्लाई किया तो इसको भी 11 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 11 इंटू सेवन सेवेंटी सेवन और 11 और 7 कितने हो गए 18, यानी 200 की चीज़ एक सौ सत्तासी में जा रही है। पहले तो 220 की चीज़ इतने में जा रही थी, लेकिन आपको पूछा है कि पुराने वाली वैल्यू के ऊपर, ओरिजिनल वैल्यू के ऊपर कितना डिस्काउंट है, तो 200 की चीज़ अगर 187 में जा रही है तो 13 रुपये का डिस्काउंट है। ये 13 रुपये का डिस्काउंट किसके ऊपर है, 200 के ऊपर है, तो यहाँ पे अपॉन में लिख देते हैं 200। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए इंटू हंड्रेड कर लेते हैं, जीरो जीरो कट गए, तेरह बटा दो कितना होगा, तेरह बटा दो होगा छः पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो छः पॉइंट पाँच प्रतिशत ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Raman bought a camera and paid 20% less than its original price. He sold it at 40% profit on the price he had paid. The percentage of profit earned by Raman on the original price was. Raman ने 20% कम पर सबसे पहले तो कैमरा खरीदा, जितने में उसने खरीदा उससे 40% ज़्यादा पर उसने आगे बेचा, उस पर 40% का प्रॉफिट कमाते हुए उसने आगे बेचा। तो ये कह रहा है कि शुरुआती वैल्यू के ऊपर अगर रमन अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करता है तो कितना पड़ेगा वो आपको फाइंड करना है। सबसे पहले तो 20% डिस्काउंट पे खरीदा है, इसका मतलब 5 की चीज़ कितने में खरीदी है, 4 रुपए में खरीदी है। ये क्या है, ओरिजिनल प्राइस थी, मार्क प्राइस थी, एक तरीके से ओरिजिनल प्राइस थी। और ये क्या है, जितने में उसने खरीदा है, जितने में उसने खरीदा है, यानी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ओल्ड प्राइस एक तरीके से।
एक तरीके से लिख रहा हूँ ओल्ड प्राइस। अब जो भी जितने में उसने खरीदा उसके ऊपर उसने चालीस परसेंट का प्रॉफिट कमाया। चालीस परसेंट को अपन फ्रैक्शन में कितना लिखते हैं, टू बाई फाइव लिखते हैं। पाँच के ऊपर दो का प्रॉफिट है, इसका मतलब पाँच की चीज़ कितने में बेची उसने आगे सात में, ये आ गया है उसके लिए न्यू प्राइस, आगे कितने में उसने बेचा। अब इन दोनों रेशियोज को मर्ज करना है, रेशियो को मर्ज करना अब आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। दोनों का एलसीएम कितना होगा, बीस होगा। चार से बीस कैसा आता है, इंटू पाँच करने पर, तो इस लाइन में जो भी होगा उसको इंटू पाँच कर दिया। ये कैसा आया, इंटू चार करने पर, तो इस नीचे वाली लाइन में जो भी होगा इसको इंटू चार कर देंगे। यहाँ पे कितना मिल गया, अट्ठाईस मिल गया। कोई लोग इसको ऐसे भी करते हैं, यहाँ पे चार लिखते हैं, यहाँ पे पाँच लिखते हैं, फिर इनका मल्टीप्लाई करते हैं, एक ही बात है, दोनों को कैसे भी कर सकते हैं अपन। अब यहाँ पे फाइनली पूछा है कि भाई बीस की चीज उसने आगे अट्ठाईस में बेची वो तो ठीक है, लेकिन पुराने वाली वैल्यू के ऊपर उसका प्रॉफिट देखें तो कितना है, तो पच्चीस की चीज अगर अट्ठाईस में जा रही है, प्रॉफिट कितना है, तीन का प्रॉफिट है। किसके ऊपर है, देखो ये पच्चीस के ऊपर है, किसके ऊपर है, पच्चीस के ऊपर है। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए सौ से गुणा करा दूं, इसको काट दिया, देखो चार बार में, चार इंटू तीन कितना हो गया, बारह। तो ऑप्शन ए ट्वेल्व परसेंट इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है, हर एक सवाल आप साथ साथ में जरूर ट्राई करें। A trader marked the price of a product in such a way that it is twenty percent more the cost price. If he allows ten percent discount on the mark price, then the customer will gain. तो गेन कितना है कस्टमर को ये फाइंड करना है। सबसे पहले तो दुकानदार बीस परसेंट ज़्यादा मार्क करके रखता है कॉस्ट प्राइस से, उसके बाद में वो मार्क प्राइस के ऊपर दस परसेंट का डिस्काउंट भी देता है, तो दुकानदार को कितना प्रॉफिट या लॉस हो रहा है ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो बीस परसेंट बढ़ा के अंकित कर रहा है, इसका मतलब पाँच की जगह छः लिख रहा है। अगर कॉस्ट प्राइस पाँच है तो मार्क प्राइस कितनी है, छः है, उसके ऊपर वो दस परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है। डिस्काउंट हमेशा एमपी के ऊपर मिलता है, दस परसेंट का डिस्काउंट है, इसका मतलब दस की चीज़ कितने में गई है, नौ में गई है। ये हो गया एसपी। इन दोनों को इन दोनों को मर्ज करके लिखते हैं, यहाँ पे तीस लिख दूँ, दोनों का एलसीएम कितना होगा, तीस होगा। छः से तीस कैसा आया, इंटू पाँच करने पर तो इसको भी इंटू पाँच कर देंगे, कितना हो गया पच्चीस। दस से तीस कैसा आया, इंटू तीन करने पर तो नौ को भी तीन से गुणा कर देंगे, कितना हो गया सत्ताईस। अब अगर पच्चीस रुपये कॉस्ट प्राइस है, सत्ताईस रुपये सेलिंग प्राइस है, यानी यहाँ पे दो रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, दो रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, किसके ऊपर हो रहा है, पच्चीस के ऊपर हो रहा है। इसको परसेंटेज में बदलने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पे काट दिया चार बार में, चार इंटू दो कितना हो गया आठ परसेंट, यानी ऑप्शन ए एट परसेंट इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A trader marked the price of his commodity so as to include a profit of 25%. He allowed a discount of 16% on the mark price. His actual profit was. एक दुकानदार है, वो एक कमोडिटी की प्राइस को इस तरीके से मार्क करके रखता है ताकि उसको 25% का प्रॉफिट हो। एक तरीके से कह सकते हैं कि कॉस्ट प्राइस से 25% बढ़ाकर वो अंकित करता है, मार्क करता है। ठीक है, उसके बाद में वो आगे 16% का डिस्काउंट भी दे देता है, मार्क प्राइस के ऊपर 16% का डिस्काउंट भी देता है। ठीक है, तो पूछा है उसका गेन कितना है या फिर एक्चुअल प्रॉफिट कितना है, वो आपको फाइंड करना है। बिल्कुल सेम सवाल बन गया, सीपी, एमपी और एसपी तीन बातें हो रही है यहाँ पे।
सीपी, एमपी और एसपी। मार्क कैसे करता है, पच्चीस परसेंट का फायदा हो जाए ताकि उसको पच्चीस परसेंट को फ्रैक्शन में वन बाई फोर लिखते हैं। चार रुपए के ऊपर एक रुपये बढ़ाया है, इसका मतलब चार की जगह उसने कितना लिखा है, पाँच लिखा है। ये तो हो गया सीपी को बढ़ाकर अंकित किया और एमपी बना दी। एमपी के ऊपर उसने मार्क प्राइस के ऊपर उसने सोलह परसेंट का डिस्काउंट दिया है। कितना डिस्काउंट दिया है, सोलह परसेंट का। सोलह परसेंट को फ्रैक्शन में कितना लिखते हैं, सोलह बटा सौ। चार से काट देते हैं, चार बार में चार से काट दिया, पच्चीस बार में, यानी पच्चीस के ऊपर चार का डिस्काउंट दिया है। पच्चीस के ऊपर अगर चार का डिस्काउंट दिया है मतलब चीज़ गई कितने में, इक्कीस रुपये में गई है। फिर से इन दोनों रेशियोज को मर्ज करेंगे तो पाँच और पच्चीस का एलसीएम कितना होता है, पच्चीस होता है। यहाँ पे लिख देते हैं पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस एक गुणा किया तो इसको भी एक गुणा ही करेंगे। और ये पाँच से पच्चीस कैसा आया, इंटू पाँच गुणा करने पर, तो इसको भी क्या कर देंगे, इंटू पाँच गुणा, ये कितना आ जाएगा, देखो बीस आ जाएगा। यहाँ तक आई बात समझ में, मतलब बीस रुपये मार्क प्राइस थी, पच्चीस परसेंट बढ़ाकर अंकित किया और कितने रुपये मार्क कर दिया उसके ऊपर, पच्चीस रुपये, और उसके ऊपर सोलह परसेंट का डिस्काउंट दिया और कितने में बेचा, इक्कीस रुपये में। प्रॉफिट निकालना है, अगर बीस की चीज़ इक्कीस रुपये में जा रही है, यानी एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है किसके ऊपर, बीस के ऊपर। परसेंटेज में चेंज करने के लिए इंटू हंड्रेड करेंगे और हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी कितना होता है, फाइव परसेंट। तो फाइव परसेंट प्रॉफिट, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, सिंपल सा सवाल है। Next question, a trademan marks his goods thirty percent above the cost price, वही है तीस परसेंट बढ़ाकर अंकित करता है। He allows a discount of six one by four percent then his gain percent. वही है, बिल्कुल सेम सवाल है, पहले तीस परसेंट बढ़ाता है फिर डिस्काउंट देता है, तो प्रॉफिट कितना है ये आपको फाइंड करना है। आपके लिए स्किप करते हैं इस सवाल का क्या आंसर होगा आप मुझे कमेंट में लिख के बताएंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। A shopkeeper earns a profit of twelve percent on selling a book at ten percent discount on the printed price. एक दुकानदार को बारह परसेंट का प्रॉफिट होता है अगर वो मार्क प्राइस के ऊपर दस परसेंट का डिस्काउंट देता है। ठीक है, ये पूछ रहा है आगे सवाल में, the ratio of cost price and the printed price of the book. तो कॉस्ट प्राइस और प्रिंटेड प्राइस यानी मार्क प्राइस के बीच में क्या रेशियो है ये आपको फाइंड करना है। तो तीन चीजें होती है, सीपी, एमपी यानी प्रिंटेड प्राइस और एक एसपी। सबसे पहले तो कह रहा है अ प्रॉफिट ऑफ ट्वेल्व परसेंट, एक किताब को बेचने पर बारह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। बारह परसेंट को फ्रैक्शन में अपन कितना लिखते हैं, बारह बटा सौ यानी तीन बटा पच्चीस। पच्चीस के ऊपर अगर तीन का प्रॉफिट हो रहा है यानी पच्चीस की चीज कितने में फाइनली बिकी होगी, अट्ठाईस रुपए में बिकी होगी। तो प्रॉफिट और लॉस किसके ऊपर निकालते हैं, सीपी के ऊपर निकालते हैं, इसलिए सीपी के ऊपर निकाला। ठीक है, कितना में बेचा है इसलिए वहां पे विक्रय मूल्य के ऊपर लिखेंगे, एमपी के नीचे थोड़ी लिखेंगे, एसपी के नीचे लिखेंगे। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, दस परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है। दस परसेंट का डिस्काउंट को अपन क्या लिखते हैं, एक बटा दस, दस के ऊपर एक का डिस्काउंट यानी दस की चीज कितने में गई है, नौ में गई है। अब ये जो दस है वो कहाँ पे लिखेंगे, एमपी के नीचे लिखेंगे। ये जो दस है वो कहाँ पे लिखेंगे, एमपी के नीचे लिखेंगे। एमपी के नीचे क्यों लिखा, क्योंकि डिस्काउंट हमेशा एमपी के ऊपर मिलता है। ठीक है, और दस के ऊपर अगर एक का डिस्काउंट है इसका मतलब दस की चीज कितने में गई है, दस की चीज गई है नौ में। ठीक है, अब इन रेशियोज को एक बार मर्ज करा देंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करा लेते हैं कितना आ रहा है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कराने की जरूरत कर ही लेते हैं। चलो यहाँ पे कितना मिलेगा मुझे अट्ठाईस इंटू नौ, इसको यूँ लिख देते हैं एक बार के लिए, ठीक है। आपको पूछ रहा है कि सीपी का और एमपी का रेशियो कितना है। सबसे पहले अट्ठाईस से ये कैसे आया इंटू नौ करने पर, तो इसको क्या कर लेंगे इंटू नौ, कितना हो गया ये पच्चीस इंटू नौ, और नौ से अट्ठाईस ये कैसे आया इंटू अट्ठाईस करने पर, तो इसको क्या कर लेंगे इंटू अट्ठाईस और दस तो था ही, ठीक है। इसका और इसका रेशियो आपको क्वेश्चन में पूछ रखा है। तो सबसे पहले तो पाँच से काट दिया दो बार में, पाँच से काट दिया पाँच बार में, तो नौ इंटू पाँच कितना हो गया पैंतालीस, अनुपात अट्ठाईस इंटू दो कितना हो गया छप्पन, तो पैंतालीस अनुपात छप्पन, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है, a showroom owner sells a leather jacket for rupees X and claims to make a profit of ten percent. He plans to have a stall in the trade fair and marks the same jacket at rupees two X. At the stall he allows a discount of twenty percent. What will be the percentage profit that he will make at the trade fair? तो उसको ट्रेड फेयर में कितना प्रॉफिट होगा। देखो क्या है कि एक शोरूम ऑनर है, वो एक जैकेट को एक्स रुपए में बेचता है। जब वो एक्स रुपए में बेचता है तो उसको दस परसेंट का फायदा होता है। ये क्वेश्चन के अंदर क्लियरली लिख रखा है, ठीक है। आगे ये कह रहा है कि उसने ये सोचा कि अब मैं इस जैकेट को ट्रेड फेयर के अंदर जाके बेचूंगा, तो वो क्या करता है, ट्रेड फेयर के अंदर जाके उस जैकेट की जो मार्क प्राइस है उसको टू एक्स रुपये मार्क कर देता है, और टू एक्स रुपये मार्क करने के बाद में वो ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है। आगे उसको ऊपर ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है। तो ये पूछ रहा है कि ट्रेड फेयर के अंदर वो कितना प्रॉफिट कमाएगा, ये आपको फाइंड करना है। सबसे पहले तो नॉर्मली वो क्या करता है, एक्स रुपये में बेचता है। जब वो एक्स रुपये में बेचता है तो दस परसेंट का प्रॉफिट कमाता है। तो सबसे पहले एक्स रुपये सेलिंग प्राइस पड़ी है, दस परसेंट प्रॉफिट पड़ा है, इसकी हेल्प से सीपी निकाल सकते हैं। तो सीपी निकाल लेते हैं। दस परसेंट प्रॉफिट है, इसका मतलब दस की चीज़ ग्यारह में गई है। ये है सीपी, ये है एसपी। ग्यारह नहीं है, एक्चुअल में कितने में बेचा उसने, एक्स रुपये में बेचा। ग्यारह की जगह कितना है, एक्स है। इसको आपने किससे मल्टीप्लाई किया, इंटू एक्स बटा ग्यारह से। इस ग्यारह को इंटू एक्स बटा ग्यारह करेंगे तभी तो एक्स मिलेगा। इसको भी कर लेते हैं, वो चीज़ कितना हो जाएगा ये टेन एक्स अपॉन इलेवन। यानी एक तरीके से जैकेट की कॉस्ट प्राइस मुझे मिल गई, कितनी मिली, टेन एक्स अपॉन इलेवन। ये हो गई जैकेट की कॉस्ट प्राइस। यहाँ तक क्लियर है। अब इसको एक बार मिटा देते हैं। अब आगे क्या करता है, कॉस्ट प्राइस भले ही टेन एक्स अपॉन इलेवन है, लेकिन वो जैसे ट्रेड फेयर के अंदर जाता है वो टू एक्स रुपया मार्क कर देता है उसके ऊपर। जैकेट की कीमत के ऊपर कितना लिख देता है वो, टू एक्स रुपया लिख देता है। और उसके बाद में टू एक्स के ऊपर वो आगे बीस परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है। बीस परसेंट के डिस्काउंट को कितना लिखते हैं अपन, पाँच से चार लिखते हैं। बीस परसेंट के डिस्काउंट को अपन क्या लिखते हैं, पाँच से चार। एमपी एक्चुअल में पाँच नहीं है, एक्चुअल में उसने एमपी कितनी लिखी थी, टू एक्स लिखी थी। तो पाँच से टू एक्स कैसे आया होगा, इंटू टू एक्स अपॉन पाँच करने पर। तो इसको भी वही चीज़ कर लेंगे, चार इंटू इंटू टू एक्स अपॉन पाँच कितना हो जाएगा ये, आठ एक्स अपॉन पाँच। यानी फाइनली बीस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद में वो जैकेट उसने कितने में बेचा, एट एक्स अपॉन फाइव में बेचा। यानी कुल मिला के टेन एक्स अपॉन इलेवन में खरीदा और एट एक्स अपॉन फाइव में उसने बेचा। सीपी पड़ी है, एसपी पड़ा है, प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक्स और एक्स तो कट जाएंगे, ठीक है।
ये दोनों को मैं पचपन से गुणा करा देता हूँ ताकि ये फ्रैक्शन हट जाए। इसको भी मैंने पचपन से गुणा करा दिया, इसको भी मैंने पचपन से गुणा करा दिया। ग्यारह और पाँच का एलसीएम पचपन। ये काटा देखो पाँच बार में कितना हो रहा है, ये पचास, ये काटा ग्यारह बार में और ग्यारह इंटू आठ कितना हो गए एटी एट। अब अगर पचास की चीज़ एटी एट में जा रही है, पचास की चीज़ अगर आगे एटी एट में जा रही है, यानी थर्टी एट रुपीज़ का प्रॉफिट है। थर्टी एट रुपीज़ का प्रॉफिट है किसके ऊपर है, पचास के ऊपर। सीपी कितनी पचास के ऊपर, इंटू हंड्रेड कर लेंगे ताकि किसके अंदर चेंज हो जाए, परसेंटेज के अंदर। दो बार में काट दिया और अड़तीस इंटू दो कितना होता है, छिहत्तर होता है। तो सेवेंटी सिक्स परसेंट का प्रॉफिट, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आई होप अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको ये सवाल, अच्छा सवाल है। बढ़ते हैं अगले सवाल की और। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल है the price of an article is raised by thirty percent and then two successive discounts of ten percent each are allowed. Ultimately the price of the article is, तो अल्टीमेटली उस आर्टिकल की प्राइस कितनी बड़ी है ये आपको फाइंड करना है। सबसे पहले तो दस परसेंट आपने इंक्रीज करके लिखा, और सॉरी तीस परसेंट इंक्रीज करके लिखा। तीस परसेंट को फ्रैक्शन में कितना लिखते हैं, तीन बटा दस। दस के ऊपर अगर आपने तीन इंक्रीज किया है इसका मतलब दस की जगह आपने तेरह लिखा है, ठीक है। पहले तो आपने दस से तेरह किया, उसके बाद में उसने आपने दस दस परसेंट के दो डिस्काउंट भी दिए, दस दस परसेंट के दो डिस्काउंट है, इसका मतलब दस से नौ, दस से नौ, यहाँ पे दो बार लिख लेते हैं दस से नौ, फिर से लिख लेते हैं दस से नौ, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। फाइनली दस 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 कितने होगा, ये हज़ार होगा मल्टीप्लाई करने पर, और ये कितना हो गया एक सौ सत्रह, और एक सौ सत्रह इंटू नौ एक बार और है, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं नौ इंटू सात तिरसठ, यहाँ पर आ गया छः, नौ और छः कितने हो गए पंद्रह, यहाँ पर आ गया एक, नौ और एक कितने हो गए दस। यहाँ तक आई बात समझ में। तो ये सवाल में पूछ रहा है कि अल्टीमेटली प्राइस कितनी इंक्रीज हुई है, तो हज़ार रुपए के ऊपर आपने एक हज़ार तिरपन लिखा है, इसका मतलब तिरपन इंक्रीज हुई है, किसके ऊपर इंक्रीज हुई है, हज़ार के ऊपर इंक्रीज हुई है, ठीक है। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड कट जाएगा, कितना आएगा फाइव पॉइंट थ्री परसेंटेज। तो अल्टीमेटली कितना इंक्रीज हुआ है, फाइव पॉइंट तीन परसेंट इंक्रीज हुआ है, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले थोड़ा बढ़ाया और उसके बाद दो बार थोड़ा घटा दिया, इन सबके इक्विवेलेंट वैल्यू निकालनी थी। तो आई होप ये सवाल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। हर एक सवाल आप ट्राई करेंगे, उसके बाद यहाँ पे सॉल्यूशन देखेंगे क्या है। अगला सवाल देख लेते हैं। और retailer buys thirty article from wholesaler at a price of twenty seven, if he sells them at their mark price the gain percent in the entire transaction. मतलब क्या हुआ कि एक रिटेलर था, उसने होलसेलर से पैसे तो सत्ताईस आर्टिकल के दिए, पैसे तो उसने सत्ताईस आर्टिकल के दिए, लेकिन आइटम वो घर पे कितने लेके आया, तीस आइटम घर पे लेके आया, यानी एक तरीके से उसको सत्ताईस के ऊपर तीन का प्रॉफिट हो रहा है, सत्ताईस के ऊपर तीन का प्रॉफिट हो रहा है। उसने आगे मार्क प्राइस के ऊपर ही बेच दिया, सत्ताईस के ऊपर वही तीन रुपए कमाते हुए आगे बेच दिया, यानी कुल मिला के यही चीज़ है कि सत्ताईस की चीज़ उसने आगे तीस रुपए में बेच दी, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, देखो तीन रुपए का फायदा हो रहा है, किसके ऊपर हो रहा है, सत्ताईस के ऊपर हो रहा है। तीन बटा सत्ताईस कितना होता है, एक बटा नौ होता है, और एक बटा नौ कितना होता है, ग्यारह सही एक बटा नौ होता है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। तो क्या आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भाई कितने आर्टिकल लेके आया, सत्ताईस आर्टिकल के पैसे दिए होलसेलर को और तीस आइटम घर पे लेके आ गया, ठीक है। और फिर उसने आगे मार्क प्राइस के ऊपर ही बेच दिया। इसका मतलब है कि जितने रुपए लिखे हुए थे, लिखे हुए कितने थे, तीस आर्टिकल के पैसे लिखे हुए थे, तो तीस आर्टिकल के पैसे पर ही आगे बेच दिया। पड़ा कितने में उसको, सत्ताईस में पड़ा, तो सत्ताईस की चीज़ तीस में बेची है, तो इसको अपन ने इस तरीके से सॉल्व कर लिया। क्लियर। बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है, By selling an umbrella for rupees three hundred a shopkeeper gains twenty percent. During a clearance sale the shopkeeper allows a discount of ten percent on the mark price. His gain percent during the sale is. तीन हजार रुपये में नॉर्मली एक दुकानदार अम्ब्रेला को बेचता है, ठीक है, और इस प्रकार उसको बीस परसेंट का फायदा होता है। आगे ये कह रहा है कि अगर वो क्लियरेंस सेल के ऊपर क्या करता है, वो दस परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है ऑन दी मार्क प्राइस, तो उसका प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा ये आपको फाइंड करना है। सबसे पहले तो बीस परसेंट का वो गेन कर रहा है, इसका मतलब पाँच की चीज़ छः में जा रही है, ये छः नहीं है, एक्चुअल में कितने में बेचा उसने अम्ब्रेला को, तीन सौ में बेचा है, इंटू पचास है, इसको भी इंटू पचास कर लेंगे, कितना आ जाएगा, ढाई सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ढाई सौ आ जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। ढाई सौ रुपये में उसने खरीदा था, तीन सौ रुपये में उसने आगे बेच दिया। अब आगे कह रहा है during a clearance sale the shopkeeper allows a discount of ten percent. Clearance sale के दौरान वो दस परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है। तो तीन सौ रुपये के ऊपर अगर वो दस परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है तो तीन सौ का दस परसेंट कितना होता है, तीस होता है। तीन सौ के ऊपर अगर तीस रुपये का डिस्काउंट दिया, यानी बेचा कितने में होगा उसने, दो सौ सत्तर रुपये में बेचा होगा। अब अगर ढाई सौ की चीज़ दो सौ सत्तर में जा रही है, इसका मतलब बीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। किसके ऊपर हो रहा है, सीपी के ऊपर, यानी ढाई सौ के ऊपर। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये जीरो जीरो काट दिया, इसको काट दिया चार बार में, चार इंटू दो कितना हो गया, आठ परसेंटेज। तो आठ परसेंट ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलते हैं अगले सवाल की और। अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the cost price of an article is sixty four percent of the mark price. ये है कॉस्ट प्राइस, ये है मार्क प्राइस। ये कह रहा है कि कॉस्ट प्राइस जो है किसी आर्टिकल की वो सिक्सटी फोर परसेंट है मार्क प्राइस का। तो अगर मार्क प्राइस है हंड्रेड तो उसका चौंसठ परसेंट कितना होगा, सिक्सटी फोर होगा, यानी सीपी कितनी आ गई, सिक्सटी फोर हो गई। यहाँ तक अपन ने देख लिया। आगे ये कह रहा है calculate the gain percent after allowing a discount of twelve percent. अगर मार्क प्राइस के ऊपर ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है तो गेन परसेंटेज कितना होगा। सौ के ऊपर अगर बारह परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है, मतलब बारह यूनिट का डिस्काउंट दिया जाता है, तो चीज कितने में बिकेगी, एटी एट में बिकेगी। ये हो गई सेलिंग प्राइस। अब अगर सिक्सटी फोर की चीज एटी एट में जा रही है तो कितना रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, कितने रुपए का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे प्रॉफिट हो गया सोलह और आठ, चौबीस रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो ये चौबीस रुपए का प्रॉफिट किसके ऊपर हो रहा है, सिक्सटी फोर के ऊपर हो रहा है। इसको परसेंटेज में बदलने के लिए यहाँ पे क्या कर देंगे, इंटू हंड्रेड कर लेंगे। आठ से काट दिया तीन बार में, आठ से काट दिया आठ बार में, चार से काट दिया दो बार में, चार से काट दिया पच्चीस बार में, पच्चीस इंटू तीन कितना हो गया पिचहत्तर।
और अपॉन में कितना है दो, पिचहत्तर बटा दो कितना होता है सैंतीस पॉइंट पाँच होता है, सैंतीस पॉइंट पाँच यानी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो I hope guys सारे के सारे सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आए हैं। आगे आने वाले सवालों को अपन अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.